Welcome friends, मैं सिद्धांत आपका स्वागत करता हूं Paper Hacker channel में। आज हम जो English Literature है हमारा 2nd Semester BA का, उसका हम दूसरा चैप्टर लेके आए हैं the paradise lost, जिसके राइटर हैं जॉन मिल्टन। चलिए शुरू करते हैं लाइंस और फिर रेफरेंस पढ़ेंगे, उसके बाद उसका एक्सप्लेनेशन करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Of man's first disobedience and the fruit of that forbidden tree whose mortal taste brought death into the world and all our woe with loss of Eden, till one greater man restore us and regain the blissful seat. इस चैप्टर में पैराडाइज लॉस्ट में जो कवि है जॉन मिल्टन है, वो स्वर्ग की देवी जो सरस्वती हैं, स्वर्ग में जो देवी देवता हैं, उनसे प्रार्थना कर रहे हैं कि वो उनकी इसको बुलंदी तक पहुंचाने में, इसको ऊपर ले जाने में उनकी सहायता करें। इस स्टेंजा में दो व्यक्ति हैं, एडम और ईव। इनके बारे में एक पुरुष है और एक महिला है। इनके जो पहला पाप है उसके बारे में बताया गया है। तो चलिए रेफरेंस पढ़ते हैं। These opening lines of Milton's immortal epic Paradise Lost. ये जो ओपनिंग लाइन है मिल्टन के महाकाव्य की, इसका नाम है Paradise Lost, throw light on the theme of the poem. Poem के विषय के बारे में बताती हैं। The poem invokes, poem बताती है हेवनली म्यूज, म्यूज होता है, म्यूज मीन्स होता है सरस्वती, हेवनली स्वर्ग की, to inspire him to sing of man's first act of disobedience and the loss of paradise. कि वो सरस्वती माता से प्रार्थना करता है, हेवन की जो देवी है सरस्वती माता, उससे प्रार्थना करता है पोएट कि वो उसकी ये गाने में मदद करें, ये लाइनें गाने में मदद करें, जिससे वो मनुष्य के पापों के बारे में बता सके, जिससे उसका स्वर्ग से जो वो जिसके कारण वो स्वर्ग से अलग हो गया है। चलिए एक्सप्लेनेशन करते हैं। The poet invokes the aid of heavenly. Poet बताता है, मांगता है सहायता। The add means होता है सहायता, ऑफ the heavenly स्वर्ग से, म्यूज सरस्वती से, in the composition of the great epic, इस महाकाव्य के निर्धारण में, which deals जो बताता है with the subject of universal interest, जो सभी के, सभी मनुष्यों के, सार्वभौमिक मनुष्यों के हितों के बारे में बताता है। The fall of man from heaven to earth, मनुष्य का स्वर्ग से पृथ्वी पर गिरना।
It deals with the first sin committed by Adam and Eve. इसमें बताया गया है, यह बताता है फर्स्ट सिन, पहला पाप, कमिटेड बाय जो किया गया है किसके द्वारा, Adam and Eve, the first man and woman, जो पहले व्यक्ति, पहले पुरुष और महिला है। Milton in this epic exposes the cause of the sin. Exposes means होता है उजागर करना। मिल्टन ने इस महाकाव्य में उन व्यक्तियों के जो पुरुष और महिलाएं हैं उन दोनों के पापों को उजागर किया है। Living happily in the garden of Eden, Eden के गार्डन में वे प्रसन्नता पूर्वक रहते हैं, वो ही दो लोग, एडम और Eve. Adam and Eve were perfectly obedient and disciplined. Adam और ईव जो है वो पूर्ण रूप से ओबीडेंट आज्ञाकारी हैं एंड डिसिप्लिन्ड अनुशासित हैं। They had no interest in the fruits of forbidden tree of knowledge. उनका निषिद्ध शिक्षा जिसका कोई यूज नहीं है, निषिद्ध शिक्षा के वृक्ष से कोई लेना देना नहीं है। Yet being seduced by a Satan who appeared in the disguise of serpent. लेकिन फिर भी जो एडम और ईव हैं वो सांप के भेष में जो शैतान प्रकट होता है भेष बदलकर उसके बहकावे में आ जाते हैं। Adam and Eve tasted the forbidden fruit. Adam और ईव जो है वो फॉरबिडन फ्रूट को यानी कि निषिद्ध जो फल है उसको चख लेते हैं। एंड और Adam and Eve tasted the forbidden fruit and lost the heavenly blessing of immortality. जो एडम और ईव हैं वो टेस्ट कर लेते हैं निषिद्ध फल को, जिसके कारण उनसे अमरता का वरदान जो है, अमरता का जो आशीर्वाद है स्वर्ग से, वो छिन जाता है। God sent them on earth, भगवान जो है, ईश्वर जो है वो उन्हें भेज देते हैं पृथ्वी पर, to suffer the miseries of the mortal world, इस दुनिया, इस नश्वर दुनिया के पापों को भोगने के, दुखों को भोगने के लिए। अनटिल जीसस क्राइस्ट, जब तक ईसा मसीह, जीसस क्राइस्ट मीन्स ईसा मसीह, redeemed the mankind from sin, Isa Masih जो मनुष्य जाति को उनके पापों से मुक्त नहीं कर देते। And restored the blissful seat of heaven for human beings, और स्वर्ग का आनंदमयी आसन जब तक मनुष्यों के लिए नहीं खोल देते हैं।
तो थैंक यू. ये हमने आज पहला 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 स्टेंजा कर लिया है। कल हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे आपको दूसरे स्टेंजे के साथ। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.